तक लॉट के सालों से हजारों सालों से यहां पर नाघराज रहते हैं वो भी उनके मस्तफ प्रमंडी है सका जाता है तो मनी वाले जो नाघराज एक दिलियोगान फोटौ में दिखा दें जहां पे आपको बहुत ही एक अच्छा सा फोटो दिख रहा हुगा पर आप पर मनी है और पुरा नागराज का शिक्त्र बढ़ा है एक देखिए आफ यह किये रहा कि इसके अंदर से भी बहुत ही पुराना है पुरा नागराज का शिक्त्र बढ़ा है अगर आप हिमत नगर से यह वीडियो देख रहे हो और हिमत नगर किसी भी आसपास के लोकेटेट से एरिया से अगर देख रहे हो तो एक सुबंजंदी वनमान जी महाराज को जो मंदीर है यहां पर जरूर आइए मुलागात लगिए तो आज का प्लान है तलो से हिमत नगर रूट हमने पकड़ा है तो आज आएंगे क्या-क्या देखने लाएक है वो तो हिमत नगर में जागे ही पर नगर किसी प्लान कुछ दूसरा है और हम जा रहे दूसरी के लिए लेकिन देखते है बहुत ही मज़ा आएगा इस वीडियो के अंदर मैं सोच रहा हूँ कि कापी चीजे इसमें कवर करूँ यह शॉर्ट प्रिप मिलते आगे प्रवाद के लेकिन जाएं कि में बेदे़िक है अंदर हम ने शोचा कि थोड़ा साप पुजातों कर लेनींशी है तो चलते हैं कि अच्छूड अन्गोड़ेवल इंवत नगार अच्छूड अन्गोड़ेवल इंवत नगार और हमारा मुकाम है सीधा मेरी जोपड़ी के रांग कहांचे खुल जाएंगे हीमत नगर से कुछ पांच किलोमटर के दूरी पे और आसपास अगर आप देखेंगे तो पूरी जाडियों से टका हुआ है अगर आप रास्ता देखोगे ना तो मतलब ऐसा आफ रोड है बिलकुल और यहां पर कुछ देखिए सिवाली जाए लगता है खुले में बगवान शंकर का मंदीर बनाए हुआ है छोटा सा कोई आसरम जैसा लग रहा है मंदीर भी है और इस तरह के जो क्या बोलते हैं जो काटे वाले जो पेड़ जो होते साथा दस्वरास्त में कभी सारा देखनों के मिलते हैं यह है अर्मान जी का मंदीर तो फाइनली हम जहां पर आज पोर्षने वाला थे थे बहुत ही उपसुरत किस्ता हिमत नगर से तकरीवन कुछ फाच किलोमेटर की जूड़ी पर है और वहां से प्रॉपर डीचेल तो मैं मैं मेंशन नहीं मैं अप्रेट खोड़ी सिक्लीप लिखा दूँगा वहां से अब दन ले सकते बिल्कुल ऑफ रोड है अंदर लेकिन अंदर इतना प्रत्रूती शे मतलब नेचर के साथ जुड़ा हुआ मंदीर है और मैं खास उसलिए दिखना हूँ यहां पर अभी तक कहनी है यहां पर चारों तरप आप देखोगे बंदर है अगर मैं थोड़ा सा जूम लेके आपको बताओ तो बंदर है यहां पर पीछे की तरप जो चल रहे है अनक्षित्र भी चल रहा है यहां पर काफी लोग यहां पर आते भी है आज एक पानी का कुण है वह भी देखते हैं फिर उपर दर्शन करते हैं कि बहुत ही मतलब सुकुन वाली जगह है पेड़ देखिए क्या शांदर पेड़ है ट्रेस डेप्रेशन्स और एक ही एक रूटीन से अगर आप मोर हो गया है बहुत ही खुबसूरत प्लेस नेचर के साथ चुड़ा हुआ हिम्मत नगर से आठ किलोमेटर की दूरी पे मंदीर है नेचर है पानी है हर तरफ चारो और सांती है अगर आप इस रूटीन बरी जिन्गी से बोर हो गए आपको मैं स्पेशली रिक्मेंड़ करूंगा इस खुबसूरत प्लीज को एक बार विजिट सरूर करें यहाँ पे आपको विस्वगी चार से पांच बड़ी प् है और पीच में बहुत शुंदर सा एक लेक जिसा बनाया हुआ है पानी का स्तुरोत है पसुपंकी वहां पे बच्चों के लिए काफी सारी सुईताय है और मैं यहीं कहूंगा कि उसकी अद्पूत उस वाता और अनका में क्या ही आपको गरनन करूं उससे पहले में ले चलत स्रीहरी वाइकुट धाम है बहुत ही बहुत ही सुपर प्लेस है पहले मैं दर्शन कर लेता हूं फिर मैं सारी डीटेल में समझाओंगा इस तेर्थ का महिमा स्रीहरी की अत्पूत प्रतिमा है जो आत्यात्मिक शेत्रश है जो लोग है उसको बहुत ही पसंद आएगा बहु अंदर आता होगा विकोज अंदर आवास पूरी कूंज रही है चतुरपुज भगवान के दर्शन और माता के दर्शन और सारे अगर आप देखेंगे यहां पर अलग-अलग सारे उनके जितने भी आउतार के ले सकते हैं सारे यहां भी पिराज़मान है अजया रहा धर कुझा जो और समया है तो यह जो प्लेस है उजे इतना बहुत है वो ज़तना क्या उल्टार्ट है तो इक शित्र से जुड़ा जो बहुत ही शुंदर है और यहां पर अतभुद नेचर के साथ जुड़ा हो है और दूसरी बात यहां पर यह लगी की फ़कवान की जो मुर्थी है यहां पर नीचे उ अब यह ज़ुक ज़ह मैं ज़का कि बोगनित्य-ज़भा आदर्व कर दूंका अपको हींदी में ने टोटल डीटेdaysमें पता दूंगा थो मंदीर केख वर्र पुजा मात्या पुजा विधी चाले शेव। प्योग मा लेवा मता पवित्रपाने जदी नज्यनों प्याला ब्यगू करिया यहार पुंदमा थी आमा राखता है अमा थी पछी उप्योग मा लेवाई जना यहार कमड वायला था गमा कमड उक्री गया है बहची यह कमर देशे काई और पर वाहर मोटो कुन से त्या पन अंदर जिवापाग मुखों ने अलग गाई बावा अमा चोवीश अर्टा छे विष्णु भगवाने 24 अर्टा ना दर्शन हिंया चाहिए अधिस्तिया मंधीर चे मुख्ती छे ही सबस्क्राद कि अधिस्तिया पर babies 4 ऑनों म्हीं अ इनलग अधिस्तिया बनीश डिव्लोकर त्यवापाग संगां आ necess Day कि ये फर्स टाइम देखिए विस्वा कर्मा जी की इतनी बड़ी प्रतीमा देखिए आगे भी है मेरे क्याल से आगे देखे गनपती महराज कि ये, ये, गौना है मेरे की अचला है कि वहनान में में देखिएा उने पहा है है रहाब बड़ा है कि आप राप्रोज है कि अच्छा वाई सब देख लीजिए किसे ने देखा नहीं है तो यह पूरा बेल है गुका महराज का तो यहां पर नागेश्वर गुका महराज की बुझा होती है है थो यह रहती है नागेश्य नागेश्य को द्विए आपकर बहुत यह अच्छा सा फोटो गरता जहां पर मणी यह पुरान नागेश्य का चाटाए अधिए जिससे वहां डेश्वर नागैश्य नागराज की बनाएब से हम लोग सब गोगा महराज के नाम से जानते हैं आईए वो भी रापड़ा भी आप देख रहे हो यहां से वह निकलते होंगे एक देखे आफ यह किये रहा इसके अंदर से भी बहुत ही पुराना है कर दो कर दो कर दोगा कर दो कर दो भी आफे हो यह बहुत है ना हो बहुत है भी एज हो बहुत है जगाओ है यह गयाओ रिपसास है, रेकर जो बना जाओ रिपसे से लिगेश, बना में इना से रहाए यह डो आपको लॉगोच नाव नावन करता है अगर आप इंहतनकर सही यह वीडियो देखने हो और हीमत नगर के किसी भी आसपास के लोकेटेड़ से अगर देख रहे हो तो एक कस्वण जंदी हनमान जी महाराज को बंदीर है बेरना गाम में स्थेथ नस्दीक में यहां पर आप जरूर आईए मुलागात लिए अध्यात्मिक शेत्र है बिलकुल शांती है चारों तरफ न बाव से यह ट्रेक वाला पार्ट है जो मैं नीचे से कवर करके आया हूं यहां से लेकर थोड़ा उपर जाना है चलते उपर कर दो हो लेकर अच वाल थोड़ा तरह हो है है थापव पार्ट बाव थैंजी घंर झाना है ंंया प्रणा वहतिए फोड़ा उपार्या परतश में आटे श्रागे सिमिंसों थे मिल इनक्टा इंजा रावन साबशू यहां ध्योवकै गがूला है रंती है निवस्थ्थ इस बच्चों को काफी मजा आएगा क्योंकि जितने भी तैको हीमत नगर की आसफास में में को लोग चैकर जादा तर पभली चो देखती है इम पी हमचहें होगया मारास्ट हराजस्तान से काफी लोग देखते हैं तो दूसरा यहां पे बहुत घ्रकर जैसे हीमतनकर हो गया, तलोद हो गया, मुडासा, बायड, तो यह एरिया नस्दीक में इतना डिस्टंस में नहीं है, बहुती सुन्दर वाताओन है, अंदर खर्गोस बतक भी है, तो छोटे बच्चों को भी मजाएगा, और अध्यत्मी क्षेत्रे भी है, वो भी मजाएगा, यहाँ पे कुछ कपल, सूपर, बतलब जंगल जाड़िया जैसा है तो लोगी, तो यह अच्छी बात भी नहीं लगती है यार, तो प्लीज, अवोईड करें, बढ़ टे निवे, काफी मजा आया, मुझे, रिकमेंडेड अगर में करने, कहूं तो मैं, डेफिनेटली तब तक के लिए चैनल को सबस्क्राइब, लाइक, शेर कर देजएगा, रादे रादे, हरहर मादे